हेलो ऑल, सो आज हम लोग प्रॉब्लम सीरीज़ को और आगे बढ़ाएंगे। आप प्रॉब्लम देखिए, बहुत ही डिटेल में मैं उसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं प्रॉब्लम लिख देता हूँ, करेक्ट, ठीक है। तो प्रॉब्लम आपका जो है, ये आपका पूछा गया है जैम 2018 में, है ना। तो प्रॉब्लम क्या है आपका, प्रॉब्लम है the correct order of delta octahedral, है ना, value for the following anionic metal complex is, है ना। तो जैसे क्या है, पहला ऑप्शन आपका दिया हुआ है इरिडियम हेक्सासाइनो थ्री माइनस से ज़्यादा रोडियम हेक्सासाइनो थ्री माइनस से ज़्यादा rhodium I six three minus cobalt I six three minus. Option B क्या है, इसी को रीअरेंज है, है ना, cobalt I six three minus, सब में थ्री माइनस है, R H rhodium sorry I six three minus rhodium cyano six three minus और iridium hexacyano three minus. Option C है cobalt I six three minus rhodium C N six three minus rhodium I six three minus iridium C N six three minus, ठीक है। और ऑप्शन डी है आपका iridium C N six three minus cobalt I six three minus rhodium C N six three minus rhodium I six three minus, ठीक है। तो इतना है। मैं नेक्स्ट क्लास से क्या करूँगा, मैं इसको टाइप करके रखूँगा, है ना, तो थोड़ा सा कम स्पेस लेगा और फिर टाइम भी आपका बचेगा बहुत ज़्यादा। तो मैं इसको नेक्स्ट क्लास से ये करके रखूँगा। अब एक हिंट आप देखिए, इरिडियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है सेवेंटी सेवन, रोडियम का कितना होता है फोर्टी फाइव और कोबाल्ट का कितना होता है ट्वेंटी सेवन। हमको चाहिए लास्ट टू, तो जैसे five D seven six S two, ये हो जाएगा आपका four d eight five s one, ये हो जाएगा आपका three d seven four s two, है ना। तो इतना आपको दिमाग में रखना है तो बनाने में आपको इजी हो जाएगा। अब क्या करना है आपको, ये लिखा है correct order of delta octahedral, है ना। डेल्टा ऑक्टाहेड्रल वैल्यूज इसको चाहिए इस एनायनिक मेटल कॉम्प्लेक्स का, है ना। तो आपको क्या करना होगा, सबका डेल्टा ऑक्टाहेड्रल वैल्यू देखना होगा कि इसमें से किसका ज़्यादा हो रहा है। तो आप कैसे निकालते हैं ज़्यादा होगा, यानी डेल्टा ऑक्टाहेड्रल का वैल्यू कि हाई स्पिन है या लो स्पिन है। अगर हाई स्पिन है तो इसका मतलब क्या होगा, उसका पेयरिंग एनर्जी ज़्यादा होगा, पेयरिंग एनर्जी ज़्यादा होगा तो ये डेल्टा ऑक्टाहेड्रल वैल्यू क्या होगा, कम होगा, नहीं कर पाएगा और ये हाई स्पिन में जाएगा, करेक्ट। तो जब हाई स्पिन में जाएगा तो डेल्टा ऑक्टाहेड्रल ज़्यादा होगा। तो इसी को हम लोग चलिए देखते हैं। जैसे पहला कॉम्प्लेक्स आप ले लीजिए, ये इरिडियम सी एन सिक्स है ना। एक बार तो आपको सारा कॉम्प्लेक्स लेके चलना पड़ेगा, तो थ्री माइनस। तो इसमें क्या है, सबका ऑक्सीडेशन नंबर आप देखेंगे, जैसे यहाँ सिक्स है, सिक्स माइनस है, थ्री माइनस है, इक्वल के उधर में, तो यहाँ पर ये प्लस थ्री होगा। इरिडियम में क्या है आपका प्लस थ्री ऑक्सीडेशन नंबर होगा, है ना। तो आप इजीली निकाल सकते हैं इसको, इस तरह से भी निकाल सकते हैं, सब में निकाल सकते हैं। X plus six into minus one equal to minus three, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा आपका, माइनस सिक्स इधर जाएगा, minus six plus three, sorry minus minus three और प्लस सिक्स इधर जाएगा तो प्लस सिक्स होगा, तो आपका प्लस थ्री ऑक्सीडेशन नंबर आएगा। सबका यही आएगा, है ना, आप निकाल सकते हैं। तो ऑक्सीडेशन नंबर जैसे ही निकाल दिया तो आप देखिए इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या था, five d seven six s two, तो अब बचा क्या, थ्री अगर चला जाएगा तो ये हो जाएगा फाइव डी सिक्स। तो फाइव डी सिक्स होगा तो इसको अगर आप बनाएंगे एक दो तीन चार पाँच, one two three four five six, तो छः भर गया। अब कितना है, एक one two three four four है ना, तो चार क्या है यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। अब आपको देखना होगा कि इसमें लगा क्या हुआ है, साइनो ग्रुप लगा हुआ है, तो ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है ना। ये क्या है आपका, ये आपका स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है। तो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो क्या होगा, ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो इसको क्या करेगा, पेयर अप कराएगा, ये यहाँ जाएगा, ये यहाँ जाएगा, तो पेयर अप हो जाएगा, तो एन बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और यहाँ पर आपका पेयर अप हो गया तो मतलब सब क्या हो गया, तीन में आ गया। तो अब अगर मान लेते हैं इसको आप टी टू जी और ई जी, सारा ऑक्टाहेड्रल है ना, हाँ ऑक्टाहेड्रल है, तो यहाँ टी टू जी, यहाँ ई जी बनाइए, तीन, यहाँ पे दो। तो देखिए अगर हाई स्पिन, अगर यहाँ पर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो क्या होगा, छः का छः इलेक्ट्रॉन यहीं पे भर जाएगा, तीन चार पाँच छः, छः इलेक्ट्रॉन खत्म हो गया, मतलब ई जी में एक भी नहीं है, टी टू जी में यहाँ पर है। तो यहाँ पर जो ये डेल्टा ऑक्टाहेड्रल का वैल्यू होगा ये क्या होगा, बहुत ज़्यादा होगा, है ना, क्योंकि अगर ये कम होगा वैल्यू तो क्या होगा, ये मूव कर जाएगा ऊपर में, है ना, तो ज़्यादा वैल्यू के कारण ये ऊपर में, तो यहाँ पर क्या होगा, ये पेयर कर गया और ये इस, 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 इस इसमें नहीं जा पाया, है ना, मतलब तो यहाँ पर इसको हम लोग क्या कहेंगे, ये ये डेल्टा ऑक्टाहेड्रल वैल्यू क्या हो गया, ज़्यादा हो गया, जिसके कारण ये ऊपर नहीं गया, है ना। अब जो है आ, दूसरा लेकर के चलिए, कौन सा है आपका, रोडियम हेक्सासाइनो, है ना। तो ये देखते हैं हम लोग, ठीक है, तो आपके पास कौन सा है, सॉरी रोडियम थ्री माइनस। इसका भी ऑक्सीडेशन नंबर आप निकालेंगे तो प्लस थ्री निकलेगा, ठीक है, प्लस थ्री निकलेगा। और इसका क्या था, four D eight five S one. तो जब यहाँ से तीन इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, फोर डी है ना, आठ, ये नौ हो गया तो सिक्स, तो सिक्स इलेक्ट्रॉन होगा। तो बिल्कुल वैसा ही दिख रहा है जैसे वहाँ पे था, ठीक है, one two three four five six. अब क्या है, यहाँ पर भी साइन होते स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो क्या करेगा, ये जाएगा यहाँ और ये जाएगा यहाँ, तो फिर से पेयर अप हो गया। तो अगर हम इसको वापस से देखेंगे उसी के जैसा, तो T two G E जी है ना, तो ये क्या हो जाएगा हमारा one two three four five six बढ़ गया यहाँ पर। तो यहाँ भी तो यहाँ पर सिक्स इलेक्ट्रॉन नीचे ही आ गया, ठीक है, जिसके कारण क्या हो गया हमारा ये आ, फिर से वही होगा, डेल्टा जो यहाँ पर आपका ऑक्टाहेड्रल होगा ये आपका ज़्यादा होगा, है ना। तो अब आप देखिए पिछले वाले में भी आपका डेल्टा ऑक्टाहेड्रल ज़्यादा हुआ था और इसमें भी डेल्टा ऑक्टाहेड्रल आपका ज़्यादा हो गया, है ना। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, इसमें इसमें क्या होगा, हम लोग का एक कॉन्सेप्ट और है, हम लोग लगा सकते हैं कि जैसे फाइव डी है ना, जैसे जैसे साइज़ बढ़ते जाएगा उसका डेल्टा ऑक्टाहेड्रल है, डेल्टा ऑक्टाहेड्रल फाइव डी का हमेशा ज़्यादा होता है डेल्टा ऑक्टाहेड्रल फोर डी से, और डेल्टा ऑक्टाहेड्रल फोर डी का ज़्यादा होता है डेल्टा ऑक्टाहेड्रल थ्री डी से। ये सीरीज़ आप दिमाग में रखेंगे। ये एक्चुअली जब भी आपको एक जैसा, जैसे देखिए ये और उस पिछले वाला इसमें दोनों में सेम आया है ना, सेम आया तो इसलिए आप क्या करेंगे, अगर इस तरह का अगर सेम आ जाता है, मतलब कोई भी पेयरिंग ऊपर में नहीं हो रहा है, मतलब ऊपर में अगर इलेक्ट्रॉन नहीं जा रहा है, तो आप फाइव डी अगर है वहाँ पर और फोर डी भी है तो फाइव डी का ऑक्टाहेड्रल वैल्यू ज़्यादा होगा। तो जिस जिस ऑप्शन में आपका क्या कहते हैं इरिडियम का दिया हुआ है और इस रोडियम साइनो का दिया हुआ है, तो इरिडियम साइनो का जो है वो ज़्यादा होगा ऑक्टाहेड्रल वैल्यू डेल्टा मतलब कि स्प्लिटिंग वैल्यू और कंपेयर टू आपका रोडियम का, ठीक है। तो उसी तरह से जो है अब तीसरा एग्जांपल आपका क्या है, ये है आपका आई सिक्स, ठीक है, थ्री माइनस। तो इसका भी ऑक्सीडेशन नंबर प्लस थ्री होगा, अगर आप कैलकुलेट कर लेंगे तो यहाँ पर छः माइनस है और तीन माइनस इक्वल टू उधर में है, तो अगर इक्वेट करेंगे तो प्लस थ्री आएगा, करेक्ट। तो बार बार एक ही चीज़ को बना करके ये ख़त्म करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर ये four D eight five S one होगा, तो तीन निकल जाएगा तो ये फोर डी सिक्स। बिल्कुल ऐसे ही आप इसको अरेंज कीजिए, हम सीधे इस पर आ जाएंगे, है ना, सीधे इस पर आकर के टी टू जी और ये ई जी है। यहाँ पर अरेंजमेंट कैसे होगा देखिए, देखिए वन टू थ्री और ये क्या है, वीक फील्ड लिगेंड है, आयोडीन क्या है, वीक फील्ड लिगेंड है, तो क्या होगा ये हाई स्पिन में चला जाएगा तीन, और फिर हमारा क्या है इधर में टोटल कितना इलेक्ट्रॉन है छः, तो फोर फाइव और जो बचा वो यहाँ आकर के लगा सिक्स। तो यहाँ पर क्या हो गया हमारा, ये डेल्टा ऑक्टाहेड्रल वैल्यू जो है ये ये आपका कम हो गया है ना, डेल्टा ऑक्टाहेड्रल वैल्यू कम हो गया कंपेयर टू बाकी दो से। तो इसका मतलब जो अरेंज आपका हुआ था अभी तक का जो था वो इरिडियम है ना, हाँ, हाँ, ये अरेंजमेंट जहाँ भी देखेंगे माइनस थ्री, उसके बाद क्या था आपका rhodium C N six three minus, उसके बाद जो है आपका ये आ रहा है डायरेक्ट। अब उसके बाद ये बीच में कुछ और आएगा कि नहीं आएगा वो हम लोग देखेंगे, अभी फ़िलहाल के लिए ये अरेंजमेंट हमको मिला। तो और एक है उसको भी देख लेते हैं, तब हमको इजीली समझ में आ जाएगा। तो लास्ट वाला क्या है आपका कोबाल्ट आई सिक्स थ्री माइनस, है ना। तो कोबाल्ट आई सिक्स थ्री माइनस है। अभी फिर वही चीज़ है कि डेल्टा ऑक्टाहेड्रल मतलब वैल्यू, अब इसमें क्या आ रहा है आपका, तो कोबाल्ट में क्या है आपका three D seven four H two, इसमें ये इसका भी प्लस थ्री ऑक्सीडेशन नंबर होगा, तो तीन इलेक्ट्रॉन चला जाएगा तो ये थ्री डी सिक्स होगा, तो यहाँ भी थ्री डी सिक्स हो गया। तो ये भी अगर हम स्प्लिट करेंगे इसको थ्री डी सिक्स को टी टू जी और ई जी, है ना, तो ये भी क्या है आयोडीन है, तो ये क्या हो जाएगा आपका हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स होगा, वन टू थ्री फोर फाइव और एक सिक्स हो गया। तब ये भी देखिए ये जो वैल्यू आया आपका डेल्टा ऑक्टाहेड्रल, ये और ये भी आपका देखिए क्या दिख रहा है, यहाँ पर भी ऊपर में दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ भी है, यहाँ पर चार इलेक्ट्रॉन नीचे में टी टू जी में, यहाँ भी फोर इलेक्ट्रॉन है। अभी फिर से वही आएगा, यहाँ पर क्या आ रहा है फोर डी हो गया, ये फोर डी है ना से ज़्यादा होता है हमारा थ्री डी, ये कॉन्सेप्ट अपनाएंगे। तो अब ये रोडियम आई सिक्स के बाद जो आएगा आपका ये कोबाल्ट आई सिक्स थ्री माइनस, ठीक है। तो ये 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 जो हाँ जहाँ भी आपको मिलेगा वही आपका जो है आंसर होगा, करेक्ट, जहाँ पर भी आपको ये मिलेगा, ठीक है।